इस्टेट एंगल और रिफ्लेक्स एंगल जादा तर लोग इस्टेट एंगल और रिफ्लेक्स एंगल भी कन्फ्यूज रहते हैं तो अगर कोई लाइन है और उसमें 180 डिग्री का एंगल बन रहा है तो उसको बलते हैं straight एंगल और यहां पर यह एंगल जो बन रहा है 180 से बड़ा है और 360 से छोटा है तो इस एंगल को बलते हैं reflex एंगल